नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं BENOCAL K two seven capsules के बारे में। तो ये जो मेडिकेशन है वो ऐसे कंडीशंस में प्रिस्क्राइब की जाती है कि जिसके अंदर आपके शरीर के जो घुटनों में से कट कट की आवाज़ आती है और उसका रीज़न खासकर ये होता है कि हड्डियाँ जो है वो काफ़ी कमज़ोर हो चुकी है। तो वो हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तो उसकी डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं कि ये मेडिकेशन का रोल क्या होता है, किस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम क्या करती है, उसके अंदर जो है वो कंटेंट क्या है, कि जो अलग अलग इंग्रेडिएंट्स क्या है उसके अंदर, और कैसे ये मेडिकेशन अपना काम करती है। तो ऐसे ही आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स के ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero पे, या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं BENOCAL K two seven capsules के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम Nutritional Supplements के कैटेगरी के अंदर इंक्लूड करते हैं। और ये जो मेडिकेशन है वो हमारे शरीर के हड्डियों की मजबूती के लिए ज़रूरी जो विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, वो हमें प्रोवाइड करता है। और उसके मैन्युफैक्चरर्स की हम बात करें तो Abendis Life Sciences जो है उसका मैन्युफैक्चर है। और इसके बारे में हम डिटेल में जाने तो ये एक इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जिसका चंडीगढ़ के अंदर हेडक्वार्टर्स है। और ये बहुत सारे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स को डिज़ाइन करते हैं, जैसे कि ये एंटीबायोटिक्स बनाते हैं, एंटी फंगल दवाइयाँ बनाते हैं, proton pump inhibitor, nutraceuticals, allergy के लिए जो दवाइयाँ होती है, और उसके भी अलावा बहुत सारी दवाइयों को ये फार्मास्यूटिकल कंपनी जो है वो मैन्युफैक्चर करती है। तो ये जो बेनोकल K two seven है उसके कंटेंट के बारे में हम समझे तो अलग अलग विटामिन एंड मिनरल्स उसके अंदर प्रेजेंट है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उसके अंदर प्रेजेंट है कैल्सीट्रायोल प्रेजेंट है, कैल्शियम कार्बोनेट प्रेजेंट है, साइनोकोबालामिन मतलब कि बी ट्वेल्व प्रेजेंट है, जिंक प्रेजेंट है। फिर ये जो के टू सेवन है जो कैप्सूल का नाम, तो के टू सेवन जो एक प्रकार का विटामिन है वो भी उसके अंदर प्रेजेंट है, बोरॉन प्रेजेंट है और दूसरे एक्सिपिएंट जो है वो प्रेजेंट है। जिलेटिन की हम बात करें तो फूड ग्रेड का जिलेटिन जो उसके अंदर प्रेजेंट है। दूसरे कुछ इंग्रेडिएंट्स हम देखें तो ग्लिसरीन उसके अंदर प्रेजेंट होता है, सॉर्बिटॉल होता है, बीज वैक्स है, प्रिजर्वेटिव्स उसके अंदर ऐड किए हैं, प्रोपाइल पैराबिन है, मिथाइल पैराबिन है, एंटीऑक्सीडेंट, बेंजोइक एसिड वगैरह उसके अंदर प्रेजेंट है। और ये जो मेडिकेशन है वो हमारे शरीर के लिए ज़रूरी जितने भी अलग अलग विटामिन एंड मिनरल्स है कि जो हड्डियों की मजबूती के लिए ज़रूरी है वो हमें प्रोवाइड करता है। जैसे कि बोरॉन क्या करता है, जो हड्डियों की मजबूती के लिए काफ़ी ज़रूरी है कि जो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड्स का जो डेवलपमेंट होता है उसके लिए बोरोन का होना ज़रूरी है। तो वो जो बोरोन है वो हमें ये कैप्सूल्स में से मिल जाता है। फिर कैल्सीट्रायोल की जो कैल्शियम की डेफिशिएंसी को पूरा करता है, तो वो भी ये कैप्सूल के अंदर जो है वो प्रेजेंट है। तीसरा इंग्रेडिएंट देखें तो कैल्शियम कार्बोनेट, तो वो भी प्रेजेंट है कि जो हड्डियों की मजबूती को प्रमोट करता है और उनकी ग्रोथ को भी प्रमोट करने में मदद करता है। फिर जो के टू सेवन है कि जो एक टाइप का विटामिन है, तो उसका रोल यहाँ पे हम अच्छे से समझते हैं कि जो कैप्सूल का नाम भी है बेनोकल के टू सेवन, तो के टू सेवन जो एक विटामिन है और ये विटामिन क्या करता है, दो ऐसे प्रोटीन को एक्टिवेट करता है कि जो हमारे शरीर के अंदर कैल्शियम के मेटाबॉलिज्म को बढ़ाने में मदद करता है। तो एक जो प्रोटीन है वो है जी एल ए प्रोटीन है और दूसरा प्रोटीन है वो ऑस्टियोकैल्सिन करके प्रोटीन है। तो जब भी ये दो प्रोटीन एक्टिवेट होते हैं तो हमारे शरीर के अंदर कैल्शियम का मेटाबॉलिज्म जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और कैल्शियम का मेटाबॉलिज्म इंक्रीज होने के कारण जो हमारे शरीर को ज़रूरी कैल्शियम है कि जो हड्डियों की मजबूती के लिए ज़रूरी कैल्शियम है वो हमें अच्छे से मिल पाता है और इस तरह से ये हड्डियों की मजबूती में जो है वो मदद करता है। मिथाइल कोबालामिन की जो विटामिन बी ट्वेल्व है उसकी हम बात करें तो जो ब्लड है, हमारे न्यूरॉन के जो सेल्स होते हैं उनके हेल्दीनेस के लिए काफ़ी ज़रूरी होता है। आगे समझते हैं उसके बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशन में उसको प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। तो ऐसी कंडीशंस की जिसके अंदर न्यूरॉन्स डैमेज हुए हैं, साथों साथ हमारे ब्लड सेल के प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए भी उसको प्रिस्क्राइब किया जा सकता है, because उसके अंदर विटामिन बी ट्वेल्व भी प्रेजेंट है, तो वो ब्लड सेल के प्रोडक्शन में जो है वो मदद करता है। दूसरा जो है वो कैल्शियम की डेफिशिएंसी को ट्रीट करने के लिए आप उसको प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। तीसरी कंडीशन कि जो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड्स मतलब कि मजबूत हड्डियों को बनाने के लिए भी ये मेडिकेशन को प्रिस्क्राइब की जा सकती है। फिर लर्निंग एबिलिटीज़ जो होती है बच्चों के अंदर उसको इम्प्रूव करने के लिए भी ये मेडिकेशन जो है वो काफ़ी मदद रूप साबित हो सकती है। फिर हीमोग्लोबिन के प्रोडक्शन में मदद करेगा बी ट्वेल्व होने के कारण। फिर रिड्यूस करेगा एक्सेसिव कोलेस्ट्रॉल लेवल को आपके शरीर में से। फिर हेल्दीनेस जो हमारे हार्ट की होती है, ब्रेन की होती है या नर्वस सिस्टम की होती है, तो उसको इम्प्रूव करने में ये मेडिकेशन जो है वो मदद करता है। फिर जो बोन के अंदर जो काफ़ी वीकनेस आ जाती है, मतलब कि कमज़ोर हो जाती है हड्डियाँ, तो यहाँ पे ये वाला जो बोन है वो काफ़ी हेल्दी है, ये वाला, और ये वाला आप देखो तो उसके अंदर काफ़ी पोर्स देखने को मिल रहे हैं। तो ऐसी हड्डियाँ जो है वो काफ़ी कमज़ोर हो जाती है, तो उसको ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब की जाती है। फिर एनीमिया को ट्रीट कर सकता है, रेस्पिरेटरी इलनेस है, बोन एंड जॉइंट रिलेटेड जो प्रॉब्लम है, तो स्पेशली जो शरीर के जो हमारे जॉइंट्स है कि जिससे घुटनों में से जो कट कट की आवाज़ आती है, तो जब जॉइंट्स वीक हो जाते हैं तो उसको भी मजबूत बनाने में ये मेडिकेशन जो है वो आपको मदद करती है। हार्ट एंड किडनी डिसीज है, skin problems, hormonal disorder, immune system related problem, तो सभी को जो है वो ट्रीट करने में ये मेडिकेशन आपकी मदद करती है।
डेली डोज की हम बात करें तो खासकर एक कैप्सूल जो ली जाती है, यहाँ पे जो आप कैप्सूल का जो है वो सेल जो अच्छे से देख सकते हैं कि उसका जो सेल है वो खासकर बना हुआ है सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल का। तो अट्रैक्टिवनेस के लिए कंपनी ने रेड एंड येलो का कॉम्बिनेशन जो है वो बनाया है। तो ये जो कैप्सूल है वो खासकर एक ही कैप्सूल ली जाती है न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी को ट्रीट करने के लिए, और खासकर ये खाना खाने के बाद पेशेंट जो है उसको ले सकता है। बट ध्यान ये रखने कि एक्सेसिव डोज में उसको ना यूज़ करें, प्रॉपर डोज में ही उसको जो है वो यूज़ करनी है। साइड इफेक्ट्स की हम बात करें तो कुछ लोगों को ये मेडिकेशन लेने के बाद एनोरेक्सिया हो सकता है, मतलब कि लॉस ऑफ एपेटाइट, आपकी भूख कम हो सकती है, नोजिया वॉमिटिंग जैसा कुछ लोग फील करते हैं, कुछ लोग को डायरिया मतलब कि दस्त हो जाते हैं, सिर दर्द जैसा फील करते हैं, वेट लॉस होता है कुछ लोगों का, फटीग मतलब कि कमजोरी फील कर सकते हैं, पेट में गैस बन सकती है कि जिसको हम ब्लोटिंग कहते हैं, फ्लैटुलेंस जैसा फील करना। और वार्निंग्स के बाद ये रहेगी कि अगर आपको इनमें से किसी भी इंग्रेडिएंट की एलर्जी है तो इसको आप यूज़ ना करें। तो खास आपको ध्यान ये रखना है कि जैसे हमने आगे इंग्रेडिएंट्स डिस्कस किए उसमें से कोई भी इंग्रेडिएंट की आपको एलर्जी है, आपको पता है कि आपको ये इंग्रेडिएंट से एलर्जी हो जाती है, तो आप ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। फिर प्रेगनेंसी की हम बात करें तो प्रेगनेंसी के अंदर ये कंसिडर की जाएगी सेफ मेडिकेशन, बट आपको प्रेगनेंसी में समझो कि ये मेडिकेशन यूज़ करनी तो आपको गायनेकोलॉजिस्ट की एक बार एडवाइस ज़रूर से लेनी चाहिए और उनकी एडवाइस के बाद ही ये कैप्सूल जो है वो आप प्रेगनेंसी में यूज़ कर सकते हैं। तो कई बार क्या होता है कि एक प्रेगनेंसी के दौरान कैल्शियम की डेफिशिएंसी होती है, एनीमिया की कंडीशन होती है, तो उस वक्त ये मेडिकेशन जो है वो आपको हेल्प कर सकती है। तो ऐसे ही सीखे बहुत सारी दवाइयों के बारे में मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऐप पर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.